एक दिन सिंगल डे भी जब तक divorce नहीं होता, उसके ऊपर क्रिमिनल केस किया गया। नाइन्थ मंथ स्टोरी उसकी बहुत ने ही रिश्ते खराब किए। डुल्ले पैरा ना कुछ नहीं बिगड़ा, अजय भी साम सकते। हेलो फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ dimple vlogs पर। मुझे पता है अभी तो आप लोग मेरा पहला ही एपिसोड देख रहे होंगे, जिसमें कि मैंने थंबनेल पर नन्नू जीजा को लालची बताया है, यानी कि लालची ही कहेंगे। गाड़ी ले ली, सामान ले लिया, बहुत कुछ ले लिया, फिर वापस लौटा भी दिया। रिश्ते नातों में यहाँ पर हस्बैंड वाइफ की सलाह से लिया गया अपने घर के लिए ही सामान जो कि ज़रूरत भर का था, है ना, तो उसमें दहेज उसको नहीं कहा जाएगा। ये दहेज जो है इन लोगों की खुद की ही वर्डिंग थी, है ना। लेकिन यहाँ पर खुद को सपोर्टर कहने वाले पुत्तन के वो सपोर्टर नहीं थे। एक्चुअली में उन लोगों ने भी घर तुड़वाने का, रिश्ता तुड़वाने का ही काम किया। अभी जस्ट मैंने जैसे ही इंस्टा पर आप लोगों को पता ही है कि अपने एपिसोड जो है मैंने शेयर की, जहाँ किसी से मेरी बातचीत हो रही थी, उस समय मैं ये चीज़ देख रही थी कि अरे ये क्या, यहाँ पर तो एक स्टोरी शेयर हुई है। स्टोरी शेयर हुई तो साथ ही में मैंने वहाँ पर ये चीज़ भी देखी कि आप लोग समझें इस बात को, ध्यान से सुनना। वहाँ पर पुत्तन को अपनी पुरानी बातें, पुराने दिन याद आ रहे हैं। मैं शॉक्ड थी देखकर, कितनी प्यारी लग रही थी वो, बहुत ही प्यारी लग रही थी। अच्छा, उसका ये वाला फेस जो अब है ऐसा तो था ही नहीं, जहाँ शादी से पहले वो जैसी दिखती थी वो वैसी भी नहीं थी। इतना रूप निखर कर उसको आया था, मतलब पंजाब का पानी उसको लग गया था, प्यारी लग रही थी। जिसको एक्चुअली में डिप्रेशन होता है, एंजाइटी होती है, घुटन होती है, उसकी शक्ल ऐसी नहीं होती, उसकी ऐसी होती जैसी इसकी अब है, है ना। वहां पर आप लोग ये भी देख सकते हो, बस यही था, एडजस्ट नहीं कर पाए, रिश्तों को संभाल नहीं पाए। लेकिन अब चंपा को ही देख ले, उसको पता है सास को भी कैसे काबू में रखना है प्यार से, पति को भी कैसे काबू में रखना है दुलार से। यानी कि हर किसी का, सिर्फ पति का ही नहीं, हर किसी का, मैं कहती हूँ ना, दिल तक पहुंचने का रास्ता ना पेट से होकर जाता है, है ना भाई। पेट में अच्छी अच्छी चीज़ें जाएंगी, अच्छी अच्छी चीज़ें बनाओगे तो वही बातें होती हैं। लेकिन वैसे ही जैसे खाने अच्छे अच्छे बनाने होते हैं प्यार से, वैसे ही रिश्ते भी होते हैं। लेकिन खुद को सपोर्टर कहने वाले इनके कुछ ऐसे लोग सामने आए जिन्होंने खुद की, इसकी लड़की की ही आ, मतलब मैंने तो आज तक कभी भी कब, कभी भी सोच भी नहीं सकती हूँ किसी लड़की की इज्जत के ऊपर बात की जाए, किसी का पास लाकर सामने रखा जाए, किसी के लिए ऐसी गलत बातें करी जाए। मतलब आपको जो ऑन कैमरा दिखता है कि आप लोगों के साथ जो शेयर होता है पब्लिकली, आप उस पर सिर्फ बात कर सकते हो। लेकिन कुछ लोग तो भाई क्या ही बोले, है ना। लेकिन अब जो है पुत्तन को याद आ रही है। अच्छा, बेशक वो पंजाबी ही सॉन्ग है जिसको कहा गया है कि एक बारी यारी टूट गई ता जुड़नी नहीं, एक बारी तू फिर सोच ले, है ना। मतलब वो इंसान सोच ले। मैं नन्नू के फेवर में बात नहीं कर रही हूँ, मैं पुत्तन के भी फेवर में बात नहीं कर रही हूँ। मैं यहाँ से एग्जाम्पल इनका देकर आने वाली जनरेशन को भी बता रही हूँ, क्योंकि मेरे साथ छोटी उम्र के लोग भी, बच्चे भी जुड़े हुए हैं, है ना, जिनकी अभी अभी नई नई शादी भी कईयों की हुई है, है ना। मुझे अच्छा लगता है कि जब वो लोग मुझे इंस्टा पर मैसेज करते हैं, ये लिखते हैं, ये कहते हुए कि हमें बहुत ही मतलब हेल्प मिलती है आपकी वीडियो देखकर, मुझे हमें लोगों को बहुत अच्छा लगता है, कोई समझ मिलती है, ठीक है, अच्छा लगता है मुझे ये सब सुनकर। तो चलिए हम किसी के काम भी आए, लेकिन एग्जाम्पल इनका देकर अब मैं मैसेज जो देने जा रही हूँ वो ध्यान से सुनिए। पुरानी बातों को भूल जाएं, वो इंसान भूल जाए जिसके ऊपर क्रिमिनल केस हुआ एक गली से गुजरने से ही। गली से आज चांद निकला, मुझे तो लगा ये वाला गाना गुनगुनाया जाएगा, लेकिन वो भाभी जो आए जुम्मा जुम्मा उसको चार दिन नहीं हुए, लेकिन वो टॉन्टिंग में वे, वे में बात करती हुई नजर आई। मैंने कल के एपिसोड में भी आपको बताया था कि पुत्तन ने वो गाने से के थ्रू ही वो चीज़ें संभाल ली कि नहीं हम स्कूटी पर ही चलेंगे, हवा में ही उड़ेंगे, है ना। लेकिन भाभी ने टॉन्टिंग वे में बात करी जहाँ उसका वो आ, मतलब नज़रिया नहीं था, लेकिन फिलहाल तो नज़रिया ही लगने लग गया सब लोगों को, है ना। क्योंकि गाना कुछ इस तरीके से था, एक बार फिर से रिपीट करती हूँ, तेरी गलियों में ना रखेंगे कदम आज के बाद, है ना, तेरे मिलने को ना आएंगे सनम आज के बाद, है ना, तू मेरा मिलना समझ लेना एक सपना था, तुमको तो अब मिल ही गया जो तेरा अपना था। मतलब पुत्तन यहाँ पर यही है कि जो तुम्हारे अपने थे वो तुम्हें मिल गए हैं, लेकिन अब फिर इसकी क्यों याद आ रही है। अब यहाँ पर मैंने जस्ट अभी एक आप लोगों के साथ एपिसोड शेयर किया है जिसमें मैंने बोला सिंगल पेरेंट होना गलत नहीं है, लेकिन स्ट्रगल, अब समझे इस बात को, है ना। जहाँ पर दो सिर जुड़ रहे होते हैं ना, उनको अलग कराना ना बहुत बड़ा पाप है। यहाँ पर हस्बैंड वाइफ का रिश्ता मजबूत करवाने में परिवार वालों का भी हाथ होता है, सिर्फ मायके वालों का नहीं, ससुराल वालों का भी। वहां पर जो है, अब यहाँ पर लोग कहेंगे आपने आंटी जी के बारे में ऐसे क्यों कहा, क्यों वो सास नहीं है, सास भी कभी बहू थी, ये तो नहीं है कि उनसे कुछ गलतियां नहीं होंगी, हुई होंगी या कोई नाराजगी नहीं हुई होगी। नाराजगी उनको तो फर्स्ट डे से ही थी यहाँ पर कि उनकी पसंद की बहू नहीं थी, लेकिन चलिए बहू आ गई, नौ महीने की वो केयरिंग लेडी, उनको भी देखा सबने, सास कैसे केयर करती थी, कैसे देखिए एक नॉर्मल फैमिली होती ना, लेना देना सब करती है, लेकिन सामने वाले से जब आपको उतना प्यार नहीं मिलता तो फिर वो दूरियां बना ले, वो ज़्यादा अच्छा है। अभी जस्ट मैंने अपने एपिसोड में भी यही बोला।
अब आप ये बताइए मुझे कि किसी ने भी एक दिन एक दिन सिंगल डे भी देखा है पुत्तन के घर चाय पर इनवाइट किया हुआ आंटी जी को? नहीं ना देखा किसी ने भी। यही वो बात है। अब आप मुझे ये चीज़ बताइए कि यहाँ पर दुपट्टा की फैमिली भी एक सवा महीने में ही आकर रहकर चली गई। आओ भगत भी हुई, उनकी जैसी भी हुई, चाहे उनको खुद से ही सब खाना वाना बनाना पड़ा मॉर्निंग में। तो चलो, कईयों की आदत होती है, वो कहती हैं कि कोई बात नहीं बहन जी, आप बैठिए, सारी उम्र आपने की है, ये चलिए हम कर रहे हैं, है ना? आप तो जॉब भी करते हो, चलो ये उनकी आपसी अंडरस्टैंडिंग, आपसी प्यार है है ना? लेकिन फिर वही बात आती है ना, दुपट्टा की फैमिली भी समझदार है है ना? तो अब यहाँ पर पुत्तन की फैमिली के साथ ही ऐसा क्यों हुआ? पुत्तन की फैमिली ही कही जाएगी जब तक divorce नहीं होता। पुत्तन की फैमिली को एक बार भी चाय पर नहीं बुलाया गया, लेकिन इधर से मायके फैमिली से दो दो तीन तीन बार जाकर वहाँ पर लंच भी किया गया, डिनर पर भी वो लेकर करके गए, सब चीज़ें हुई। तो कहीं ना कहीं गलतियाँ तो बहुत हुई हैं, है ना? मैंने पहले ही बोला कि तीर से निक नहीं नहीं नहीं, मैं हमेशा ये कहावत गलत बोलती हूँ। कमान से निकला तीर, जुबान से निकली बात कभी वापस नहीं आते। अब ठीक है है ना? तो वही चीजें करते ना, लाइव ना करते, वो सब ना करते। अब जो है वो पास्ट को मैं कहती हूँ फिर से एक बार भूल कर, चीजों को इग्नोर कर कर एक हो जाए। बहुत मुश्किल है पुत्तन पुत्तन के लिए भी, क्योंकि अलग घर लेकर रह रही होती वो चीजें अल, अलग थी। ये मैं स्टार्टिंग से ही कह रही हूँ कि भैया भाभी को देखकर, आपसी प्रेम प्यार देखकर, आपसी अंडरस्टैंडिंग देखकर जो है ना पुत्तन के दिल पर जो है भैया छुरियां तो चलनी है, है ना। अब देख लो, खुद ही तो कह रही मेरे सीने अग बल दी, कह ही रही है ना मेरे सीने अग बल दी। तो यहाँ पर सोचने के लिए कहा जा रहा है नन्नू को, वो इस वजह से क्या नन्नू के दिमाग में बहुत बातें चल रही हैं, उसका दिल टूट चुका है, उसके ऊपर क्रिमिनल केस किया गया, उसको बच्चे को मिलने के लिए तड़पाया गया, उससे इतनी दूरियां, इतना डिस्टेंस बना लिया, फिर भी उसको कहा जा रहा है तू एक बार सोच ले, देख तेरे को इतने जूते मारे हैं, कोई बात नहीं तू भूल जा, तेरे को हमने इतने जख्म दिए हैं, कोई बात नहीं तू भूल जा, है ना। तो ये चीजें पुत्तन तुम कह सकती हो, जख्म तो तुम्हें भी मिले हैं, मायके वालों से मिले हैं, ठीक है, लेकिन फिर वही बात आती है, अभी तुम जिनको अपना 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 कहते हो ना, तेरी गलियों से निकलेंगे ना हम आज के बाद, तेरे मिलने को आएंगे ना हम अब आज के बाद, तू मेरा मिलना आ, समझ लेना एक सपना था, तुमको तो मिल ही गया जो तेरा अपना था। अपने अपने उन्हीं को कह रही हो ना तुम, तो वो भाई मायके से विदा हुई हुई बेटी जो दोबारा से वो चीज़ें वो बातें नहीं बन सकती, है ना। अभी भी अपने रिश्तों में कुछ नहीं है, अगर बच्चे को लेकर सोचे तो एक बार फिर से एक हो जाए, लेकिन उससे पहले काउंसलिंग भी होनी चाहिए। कोई बेवकूफ़ या पागल लोग नहीं होते, कोई पागल नहीं होते जिनकी काउंसलिंग होती है, बस एक जरिया बनते हैं डॉक्टर कि आपसी अंडरस्टैंडिंग से इनका घर बस जाए। हस्बैंड वाइफ के बीच में अगर बच्चा नहीं है तो अलग हो जाए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर बच्चा है तो बच्चे के फ्यूचर के बारे में सोचें, वो ज़्यादा अच्छा है। बातें धीरे धीरे ही कोई भूल पाएगा, लेकिन एक चुप सौ सुख अगर वहाँ पर वो वाली बात अगर कहावत फॉलो की जाए तो ज़िंदगी आसान भी हो जाएगी और ढर्रे पर भी आ जाएगी। अभी पटरी से उतरी हुई है, पटरी पर आने में टाइम और समय लगेगा। ये गाने वाने ये जो सब चीज़ें हैं ना, जो सुनने में अच्छी लगती हैं, इनको ज़िंदगी में उतारना पड़ता है। ज़िंदगी बहुत हसीन है, अब ज़िंदगी कितनी है कोई पता नहीं, लेकिन पुत्तन तुम ही हो वो जो चांदपुर से अपने ही पति को ये कहती हुई नजर आई थी, बीस साल लगे, तीस साल लगे, चालीस साल लगे, केस तो ये चलेगा ही ऐसे, है ना। पुत्तन अब तुम ही वो थी जो कि अपने सपोर्टर को भी स्ट्राइक नहीं भेजी, बहुत कुछ उन्होंने बोला, बहुत कुछ कहलवाया, उन्होंने परिवार तोड़वाने में तुम्हारा पूरा सहयोग दिया। पुत्तन तुम वही हो जो कि अपनी ही आ, सिस्टर के आप पीछे खड़े होकर झूठी के हंस रही थी, जब झूठी बोल रही थी कि एक बच्चे को हक चाहिए। बहुत सारी बातें हैं, जब तुम तुमने अपने रिश्तों में तीसरों को आने दिया तो फिर रिश्ते जो हैं वो बिखरते ही हैं। लेकिन तुम्हें देखकर मुझे बहुत दुख होता है क्योंकि मैंने तुम्हें दिल से प्यार किया है। मैं इसलिए कह रही हूँ कि देखिए, जब आप आ, किसी को स्टार्टिंग में देखना शुरू करते हो ना, जुड़ जाते हो, तो पुत्तन ऑन कैमरा जो थी मैंने उसको वैसे प्यार किया, दिल से किया, दिल से मतलब आ, मतलब उस बच्ची को देखकर लगता था कि लोग इसको ऐसे कमेंट क्यों करते हैं, कभी किचन को लेकर, कभी किचन के पीछे की खराब दीवार को लेकर, है ना। इसने काफ़ी स्ट्रगल से अपनी फेस वैल्यू बनाई, बेशक झूठी कहती रहे कि मैंने बनाई मैंने बनाई, लेकिन इसको देखकर ही हम लोगों ने इसके आसपास के जो चेहरे हैं उन लोगों को देखा है, बाद में पहले इसको देखा है, है ना। अच्छा, किचन के लिए वो साठ रुपए का एक वो ले आना और लगाना और फिर बहुत खुश हो जाना, बर्तन धो के चारपाई पे डालने, बहुत खुश हो जाना, मम्मी को चाय बना के देनी, रोटी बना के देनी, बहुत खुश हो जाना, भाई बहनों ने पनीर की भुर्जी बनानी, बहुत खुश हो जाना। तो वो चीज़ें, वो टाइम हम लोगों ने इनका चार साल पहले देखा है, तो अच्छा लगा था कि हाँ ये लोग जो हैं ज़मीन से जुड़े हुए हैं। अभी चलो ठीक है, इनका समय अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी इज्जत की रोटी खा रहे हैं, माँ कमा रही है, है ना। तो बच्चे भी जो है ये पढ़ाई कर रही थी उस समय, तो अच्छा लग रहा था, है ना। अब जो है इसके लिए दुख होता है।
अभी भी जो इसने स्टोरी शेयर की ना, तो उसको देखकर कि कितनी प्यारी लग रही थी, और आज देखो, चलिए वो समय नहीं रहा तो ये भी नहीं रहेगा। दुख सुख सबकी लाइफ में आते जाते रहते हैं, लेकिन ये नज़र जो है ना वो होनी चाहिए कि आपको अपनों की पहचान होनी चाहिए, है ना। जहाँ कोई ज़बरदस्ती का रिश्ता कोई किसी के साथ नहीं बना सकता, फिर नन्नू के साथ भी अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो उसकी चीज़ को कंटिन्यू रखना ही क्यों है, है ना। फिर अपने ही रिश्तों से जिनसे आपने प्यार किया है, आपके प्यार की निशानी भी तो है आपका वो चिंटू, कितना प्यारा वो बच्चा है, है ना। उसके फ्यूचर के बारे में ही सोच लें, लेकिन कभी भी अपने मायके वालों को अपने ही पति की या अपने ससुराल वालों की इंसल्ट करने का मौका ना दें। अगर आप नहीं चाहते हो कि आपके मायके वालों की कोई इंसल्ट करे तो आपकी भी यही कोशिश होनी चाहिए कि आपके ससुराल वालों की भी कोई इंसल्ट ना करे, क्योंकि एक लड़की तो होती है कि एक धागा होती है वो कि दोनों तरफ को जोड़ती है, वो मायके और ससुराल वालों को, ये परिवार एक होता है, है ना। तो ये चीज़ से समझदारी सीखें, अपनी ही मदर को देख लें जिन्होंने सिंगल पेरेंट होते हुए भी इतनी जद्दोजहद से, इतनी स्ट्रगल से आप लोगों को बड़ा किया, लेकिन उन्होंने अपने ससुराल के परिवार को नहीं छोड़ा। ये चीज़ें भी तो आपको समझ आनी चाहिए, है ना। तो वही वो बात आती है, अभी स्टोरियाँ लगाने से, लोगों की बातें सुनने से कोई फ़ायदा नहीं है। इससे अच्छा यही है कि ऑफ कैमरा चीज़ें जो हैं वो सुलझा ली जाए, ठीक है, आर जा पार हो जाए, और उसके बाद जो है अपने डेली रूटीन के एपिसोड लाकर सबको एक बार फिर से दिखा दें, बता दें कि हाँ ज़िंदगी जो है अब ऐसे चलेगी, है ना। और एक सीख एग्जाम्पल जो है ज़रूर से दें कि अपनी ज़िंदगी से आपने भी पुत्र ने इस समय बहुत कुछ सीख लिया होगा। अभी तक नहीं सीखा तो आपको फिर पता ही है, ऑन कैमरा ही वो सब कुछ आ जाएगा। बस वही ना कि कुछ दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, मतलब कि कुछ दिन के लिए पुतन का जो दिमाग है वो खुल जाता है, उसके बाद जो है फिर वो डंप हो जाता है। अब यहाँ पर नन्नू ने एक चीज़ और बात करी कल, जादू टोने की बात। भाई जादू टोने को तो आप छोड़ दो, दूर रखो उन बातों को, लेकिन वाकई में अगर नहीं मानते हैं तो कुछ नहीं मानते हैं, है ना। पर एक चीज़ मैं यहाँ पर बताना चाहती हूँ कि अगर नज़र है जो कभी किसी को नज़र नहीं आती, नज़र लगती है ना, लगती है ना, पुरातन काल से चला आ रहा है, नज़रें उतारी जाती हैं, है ना। तो आज जो है ये सब चीज़ें भी हैं दुनिया में, नज़रें लगती हैं, लोगों के परिवार खराब होते हैं। सोशल मीडिया पर एक खुशहाल परिवार भी जो है ना, मैं कहती हूँ वो भी नज़रें लग जाती हैं तो ख़राब होते ही हैं। लोग कहते हैं नज़रें नहीं लगती, क्यों नहीं लगती? लगती हैं, मैं कहती हूँ लगती हैं, है ना। अच्छा, फिर ये भी चीज़ है, और दूसरी बात ये भी आती है, आज सारे बाबाओं की जितने भी बैठे हैं सबकी दुकानें बंद हो जाती, सब एस्ट्रोलॉजर, बड़े बड़े एस्ट्रोलॉजर, गोल्ड मेडलिस्ट जो हैं, सबकी दुकानें बंद हो जाती। अगर आसमान में सितारे ना होते, ये सूर्य नारायण देव जो आप रोज देखते हो ये ना होते, चांद ना होता, अगर ये सब चीज़ें हैं तो ज्योतिष और विज्ञान भी है। तो ऐसी चीज़ें हैं दुनिया में, आप इस बात को माने या ना माने। अब भगवान को किसी ने नहीं देखा, लेकिन एक आंखों के कहते हैं ना, भगवान को बड़े प्यार से हम लोग मंदिर में देखते हैं, उनका अक्स अपनी आंखों में उतारने की कोशिश करते हैं, अपने दिल में उतारने की कोशिश करते हैं, मानते हैं ना भगवान है, तो ये चीज़ें भी हैं, नज़रें हैं, लगती हैं, बहुत बुरी लगती हैं नज़रें, है ना। क्योंकि पुत्तन को सबने देखा है, काफ़ी प्यारी लगती थी वो, नाइन्थ मंथ स्टोरी उसकी बहुत ही अच्छी थी, है ना, बहुत अच्छा टाइम पीरियड रहा था वो उसका, जो कि उसने कभी भी डिस्कस नहीं किया, लेकिन नज़रें भी लगी। और दूसरी बात, अपनों ने ही रिश्ते खराब किए। इस पर जो है आने वाले टाइम में, मतलब सॉरी, पिछले काफ़ी टाइम से ये चीज़ें डिस्कस हो चुकी हैं। सो, कभी भी अपने रिश्तों में थोड़ी सी भी अगर आ, कहते हैं ना वो होती है कुछ गड़बड़, तो कभी भी सोशल मीडिया पर डिस्कस ना करें, अपने बड़ों के साथ डिस्कस करें। नहीं बनती है, आजकल के बच्चों का कहते हैं ना तर्क वितर्क बहुत ज़्यादा है, नहीं बनती है तो साइलेंटली आप सेपरेट हो जाए, ठीक है। दिल टूटेगा, दिल रोएगा, दुखी होएगा कुछ समय के लिए, लेकिन धीरे धीरे आप उबर ही जाओगे उन चीज़ों से। अभी भी पुत्तन को समय रहते समझ आ जाए तो अभी भी कहते हैं ना आ, कुछ नहीं बिगड़ा है, है ना, डुल्ले पैरा ना कुछ नहीं बिगड़ा, अजय भी साम सकते हो, है ना। बस फर्क इतना ही है कि अभी जो है ना डोर संभालनी पड़ेगी किसको, बड़ों को। बड़ों को आपके बीच में पुल बनना पड़ेगा। बड़ अभी तो फिलहाल आपका चिंटू जो है वो पुल बना हुआ है, लेकिन वो छोटा बच्चा वो तो नहीं समझा सकता अपनी माँ को, मम्मी आप ऐसे मत करो, पापा आप ऐसे मत करो, आप ऐसे मत करो, वो करो ना, है ना, वो चीज़ें वो नहीं कर सकता। फिलहाल तो बड़ों को जो है वो पुल बनना चाहिए और वेलकम करना चाहिए वहाँ पर आंटी जी को भी पुत्तन का, और इधर जो है अपने छोटे दामाद को भी सब सही सही सलामत से तरीके से चलें। और अपनी बेटी की, जहाँ पर मैं कहना चाहती हूँ मदर इंडिया को कि अपनी बेटी की भी भावनाओं को समझें, समझें, ये नहीं कि आपने सारी ज़िंदगी सिंगल पेरेंट होकर गुजार ली, ठीक है, और वो भी गुजार ले, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, है ना। बहुत मुश्किल होता है सिंगल पेरेंट रहना, जो रहते हैं ना उनको पता है। और जहाँ पर तो मदर इंडिया को ये था कि वो तो दुनिया में ही नहीं थे, है ना, लेकिन यहाँ पर तो पुत्तन को हर वक्त इंतज़ार है, लेकिन पुत्तन का वो एपिसोड फिर नहीं आना चाहिए था। बहुत सारी चीज़ें हैं, हमें यही समझ में नहीं आता कि हम ये बात सोचें कि ये सोचें, ये ठीक कि ये गलत। अब गलत बातें जो हैं वो पुत्तन की एपिसोड बनाकर, वो डर कर, वो रो कर सामने आकर कि ड्रिंक कर कर इन्होंने ऐसे गाड़ी चलाई, शोर करा, आ, मतलब ऊंचे ऊंचे गाने लगाए, ये मुझे किडनैप करना चाहते थे, ये मेरे साथ ये करना चाहते थे, वो करना चाहते थे।
एक तरफ पुतन का ऐसे स्टोरी लगाकर ये बताना कि मैं वापस जाना चाहती हूँ, मैं वहाँ पर रहना चाहती हूँ, मैं यहाँ अपने जो पतिदेव हैं उनको समझाना चाहती हूँ कि एक बार फिर से सोच लो। क्या वो सोच लें? सोचना यहाँ पर तुम है, तुम्हें है कि तुम्हें नेक्स्ट ऐसी हरकतें नहीं करनी है। फिर से कहती हूँ, काउंसलिंग करवाओ, मेडिसिन चलती है मेडिसिन लो, अच्छा जी मेडिटेशन करना है तो वो करो, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि पागल हो तो ही आप काउंसलिंग होती है। ये रिश्तों को एक करने के लिए, आप लोगों की एडजस्टमेंट के लिए, आपकी सोच को चेंज करने के लिए भी काउंसलिंग होती है, ठीक है। तो अभी का मेरा वीडियो यहीं तक, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में जो कि झूठी पदौड़ी के ऊपर है, बेस्ट फनी वीडियो, वो आएगा यूट्यूब टॉकीज पर। कैसा लगेगा बताना जरूर। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, अपने अपनों का ध्यान रखें, क्योंकि आप हो तो हम हैं।